नमस्कार प्यारे बच्चों आशा करती हूँ आप कुशल मंगल होंगे अपनी सेहत और अपनी पढ़ाई का पूरी तरह ध्यान रख रहे होंगे आज की इस वीडियो का बे सबरी से इंतजार कर रहे होंगे तो चलिए आज हम करेंगे कुछ कमाल आज हम करेंगे कुछ कमाल ले आएए अपनी इतिहास की पुस्तगें ततकाल क्योंकि आज हम करने जा रहे हैं हजार वर्षों के दोरान हुए परिवर्थनों की पड़ताल अगर समय के साथ साथ सूचनाओं के संदर पदलते हैं तो भाषा और अर्थों के साथ क्या होता है एतिहासिक अभिलेक कई तरह की भाषाओं में मिलते हैं और ये भाषाएं भी समय के साथ साथ बहुत बदली हैं उधारन के लिए मध्ययुक्य फारसी आधुनिक फारसी भाषा से भिन है यह भिन्नता सिरफ व्याकरण और शब्द भंधार में ही नहीं समय के साथ शब्दों के अर्थ भी बदल जाते हैं उधारन के लिए हिंदुस्तान शब्द ही लीजिए आज हम इसे आधुनिक राष्टर राज भारत के अर्थ में लेते हैं 13 सदी में जब पार्सी के इतिहासकार मिनहाज ए सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का परियोग किया था तो उसका आशिव पंजाब, हर्याना और गंगा यमुना के बीच में स्थित इलाकों से था उसने इस शब्द का राजनितिक अर्थ में उन इलाकों के लिए इस्तिमाल किया जो दिल्ली के सुल्तान के अधिकार क्षेतर में आते थे सल्तनत के प्रसार के साथ साथ इस शब्द के अंतरगत आने वाले क्षेतर भी बढ़ते गए लेकिन हिंदुस्तान शब्द में दक्षिन भारत का समावेश कभी नहीं हुआ इसके विप्रीत सोल्मी सदी के आरंब में बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रियोग इस उप महाद्वीप के भुगोल, पशुपक्षियों और यहां के निवासियों की संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया यह प्रियोग चौदमी सदी के कवी अमीर फुस्रो द्वारा प्रियोप्त शब्द हिंद के ही कुछ समान था मगर जहां भारत को एक भौगोलिक और सांस्कृतिक सत्व के रूप में पहचाना जा रहा था वहां हिंदुस्तान शब्द से वे राजनेतिक और राष्टे अर्थ नहीं जुड़े थे जो हम आज जोड़ते हैं किसी भी शब्द का प्रियोग करने में इतिहासकार को बहुत सावधान रहना चाहिए क्यूंकि अतीत में उन शब्दों के अलग ही अर्थ थे उधारन के लिए विदेशी जैसा सीधा साधा शब्द ही ले लिजिए हमारे लिए आज इसका अर्थ होता है ऐसा व्यक्ति जो भार्थियना हो मद्धे युग में मानो किसी गाउं में आने वाला कोई भी अंजाना व्यक्ति जो उस समाज या संस्कृति का अंग ना हो विदेशी कहलाता था ऐसे व्यक्ति को हिंदी में परदेशी और फार्सी में अजनभी कहा जाता था इसलिए किसी नगर निवासी के लिए वनवासी विदेशी होता था किन्तु एक ही गाउं में रहने वाले दो किसान अलग-अलग धार्मिक या जाती परंपराओं से जुड़े होने पर भी एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं होते थे अब बात करते हैं इतिहासकार और उनके स्रोत्रों के बारे में इतिहासकार किस युक का अध्यन कैसे करते हैं उनकी खोज की प्रकृत्री क्या है उसे देखते हुए वे अलग-अलग तरह के स्रोत्रों का सहारा लेते हैं उधारन के लिए पिछले साल आपने गुप्तवंश के शासकों और हर्षवर्दन के बारे में पढ़ा इस पुस्तक में हम मोटे तोर पर साथ सो से सत्रा सो पचास इसवी तक लगभग हजार वर्षों के बारे में पढ़ेंगे इस काल के अध्यन के लिए इतिहासका जिन स्रोत्रों का प्रियोग करते हैं उनमें आपको बहुत सी बातें ऐसी मिलेंगी जो पिछले युग से वैसी ही चली आ रही है इतिहासकार इस काल के बारे में सूचना इकठी करने के लिए अभी भी सिक्कों, शिलालेखों, स्थापत्य, जिसे हम भवन, निर्मान, कला, तथा लिखित सामगरी पर निर्भर करते हैं पर कुछ बातें पहले से काफी भी नहें इस युग में प्रमानिक लिखित सामगरी की संख्या और विविदिता अश्चरे जनक रूप से बढ़ गई थी इसके आगे इतिहासकार सुचनाओं के दूसरे प्रकार के स्रोत्रों का इस्तिमाल धीरे धीरे कम करने लगी चौदमी श्तापदी के दोरान कागस क्रमशा सस्ता होता गया और बड़े पैमाने पर उपलब्द भी होने लगा लोग, धरमगरंत, शासकों के व्रितांत, संतों के लेखन तता उपदेश, अरजियां, अदालोंतों के दस्तावेज, हिसाब तता करों के खाते आदी लिखने में इनका उपयोग करने लगे धनी व्यक्ति, शासक जन, मठ तता मंदिर पांडू लिपियां एकत्रित करने लगे इन पांडू लिपियों को पुस्तकालियों तता अभी लेखागारों में रखा जाता है इन पांडू लिपियों तथा दस्तावेजों से इतिहासकार को बहुत सारी व्रिस्तित जानकारी मिलती है मगर साथ ही इनका उपयोग कठिन है उन दिनों छापे कहाने तो थे नहीं इसलिए लिपिक या नकल नवीस हाथ से ही पांडू लिपियों की प्रतिकृती बनाते थे अगर आपने कभी किसी मित्र के ग्रह कारे की नकल उतारी है तो आप जानते होंगे कि यह काम आसान नहीं है कभी कभी आपको अपने मित्र की लिखावट समझ में नहीं आती होगी और आपको मजबूर होकर अंदाज ही लगाना पड़ता होगा कि क्या लिख्या गया है फल्सोरूप आपके लिखे हुए में आपके मित्र से लिखे हुए से कुछ छोटे मोटे परंतु महतुपूर्ण अंतर आ जाते होंगे पांडू लिखी की प्रतिलिखी बनाने में भी कुछ-कुछ यही होता है प्रतिलिखिया बनाते हुए लिखिक छोटे मोटे फेर बदल करते चलते थे कहीं कोई शब्द, कहीं कोई वाक्य सधी-दर-सधी प्रतिलिखियों की प्रतिलिखिया बनती रही और अंतर एक ही मूल गरंध की भिन-भिन प्रतिलिखिया एक दूसरे से बहुत ही अलग हो गई इससे बड़ी गंभीर समस्या उत्पन हो गई क्योंकि आज हमें लेकक की मूल पांडू लिपी शायद ही कहीं मिलती है हमें बाद के लिपी को दोवारा बनाई गई प्रती लिपियों पर ही पूरी तरहा निर्भर रहना पड़ता है इसलिए इस बात का अंदाज लगाने के लिए कि मूल तह लेकक ने क्या लिखा था संशोधन करते रहते हैं चौदवी श्ताब्दी के इतिहासकार जियाउद्दिन बर्नी ने अपना वृतांत पहली बार 1356 में और दूसरी बार इसके दो वर्ष बाद मतलब 1358 में लिखा दोनों में अंतर है लेकिन 1971 तक इतिहासकारों को पहली बार वाले वृतांत की जानकारी ही नहीं थी यह पुस्तकालियों के विशाल संग्रहों में कहीं दबी पड़ी रह गई अब बात करेंगे नए सामाजिक और राजनीतिक समुहों के बारे में सन 700 और 1750 के बीच के हजार वर्षों का अध्यन इतिहासकारों के आगे भारी चुनाती रखता है मुख्य रूप से इसलिए कि इस पूरे काल में बड़े पैमाने पर और अनेक तरह के परिवर्तन हुए इस काल में अलग-अलग समय पर नई प्राद्योगी के दर्शन होते थे जैसे सिंचाई में रहट, कताई में चर्खे और युद में बारूद वाले हथियार इनका इस्तिमाल होता था इस उप महाद्वीप में नई तरह का खान-पान भी आया, आलू, मक्का, मिर्च, चाए और कॉफी ध्यान रखें कि ये तमाम परिवर्तन नई प्राद्योगी किया और फसले उन लोगों के साथ आये जो नए विचार भी लेकर आये थे परिणाम सोरूप, यह काल आर्थिक, राजनितिक, समाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तनों का भी काल कहा जाता है इस युग में लोगों की गतिशीलता एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना भी बहुत बढ़ गया था अवसर की तलाश में लोगों के जुन्डों के जुन्ड दूर दूर की यात्राएं करने लगे थे इस उप महादूइप में अपार संपदा और अपना भागे गढ़ने के लिए अपार संभावनाएं मौजूद थी इस काल में जिन समुदाओं का महत्व बढ़ा उनमें से एक समुदाए था राजपूत जिसका नाम राजपूत्र अर्थात राजा का पुत्र से निकला है आठ्मी से चौद्मी सदी के बीच यह नाम आम तोर पर योद्धाओं के उस समुद के लिए प्रियुक्त होता था जो क्षत्रिय वर्ण होने का दावा करते थे राजपूत शब्द के अंतरगत केवल राजा और सामंत वर्गी नहीं भलकि वे सीनापती और सैनिक भी आते थे जो पूरे उप महादूइप में अलग-अलग शास्कों की सिनाओं में सेवा रत थे इस युग में राजनितिक द्रिष्टी से महत्व हासल करने के अवसरों का लाब, मराथा, सिक, जाट, पहोम और कायस्तादिस मुहों ने भी उठाया इस पूरे काल के दोरान जंगलों की कटाई हो रही थी और खेती का इलाका बढ़ता जा रहा था कुछ क्षेत्रों में यह परिवर्तन अन्यक क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक तेजी से और पूरे तोर पर हुआ परियवास में परिवर्तन के कारण कई वनवासियों को मजबूर होकर अपना स्थान छोड़ना पड़ा कुछ और वनवासी जमीन की जुताई करने लगे और कृशक बन गए जैसे जैसे समाज में अंतर बढ़ने लगे लोग जातियों और उपजातियों में बटने लगे ये दर्जे स्थाई नहीं थे किसी जाति विशेश के सदस्यों के हाथों में कितनी सत्ता, प्रभाव और संसादनों का नियंतरन है इसके आधार पर उसके दर्जे बदलते रहते थे एक ही जाति का किसी क्षेत्र में कोई दर्जा होता था और किसी और क्षेत्र में कोई और अपने सदस्यों के व्यवहार का नियंत्रण करने के लिए जातिय सुय अपने अपने नियम बनाती थी इन नियमों का पालन जाती के बड़े बजूरकों की एक सभा करवाती थी जिसे कुछ इलाकों में जाती पंचायत कहा जाता था लेकिन जातियों को अपने निवास के गाउं में रिवाजों का पालन भी करना पड़ता था इसके अलावा कई गाउं पर मुख्याओं का शासन होता था मिल मिलाकर वे किसी राज्ये की एक छोटी इकाई भर होती थी चोल, तुगलक या मुगल इन जैसे बड़े-बड़े राज्यों के अंतरगत कई सारे क्षेत्र आ जाते थे दिल्ली के सुल्तान ग्यासुदिन बल्बन की प्रशंसा में एक संस्कृत प्रस्तुती में उसे एक विशाल सामराज्ये का शासक बताया गया है जो पूर्व में बंगाल जिसे गौड के नाम से भी जाना जाता था वहां से लेकर पश्चिम में अफगानिस्तान के गजनी जो की तब गजन के नाम से जाना जाता था वहां तक पहला हुआ था और जिसमें संपून दक्षिन भारत द्राविड भी आ जाता था गौड, आंध्र, केरल, करनाटक, महराष्टर और गुजरात भिन भिन क्षेत्रों के लोग उसकी सेना के आगे पलायन कर जाते थे इतिहासकर विजे अभियान के इन दावों को अतिश योक्ति पून मानते हैं साथ ही वे ये समझने की कोशिश में भी लगे रहते थे कि शासक लोग इस उपमहाद्वीप के भिन मिन भागो पर अपने अधिकार का उलेक क्यों करते रहते हैं सन साथ सो तक कई क्षेत्रों के अपने अपने भागोलिक आयाम तै हो चुके थे और उनकी अपनी भाषा तता संस्कृतिक विशेषताएं स्पष्ट हो गई थी ये क्षेत्र विशेष शासक राजवन्षों से भी जुड़ गए थे इन राज्यों के बीच काफी टकराहटें चलती रहती थी कभी-कभी चोल, खलजी, तुगलक और मुगल जैसे राजवन्ष अनेक क्षेत्रों में फैला एक विशाल सामराज्य भी खड़ा कर देते थे ये सभी सामराज्य समान रूप से स्थिर या सफल नहीं हो पाते थे अठारवी सदी में मुगल वंश पतन के ढलान पद था फल सो रूप क्षेत्रिय राज्य फिर से उभरने लगे लेकिन वर्षों से जो सर्व क्षेत्रिय सामराज्यों का शासन चल रहा था उससे क्षेत्रों की प्रकृत्ती बदल गई थी उन पर कई छोटे बड़े राज्यों का शासन चलता रहा था और उन राज्यों की बहुत सी बातें इस उप महादुईब के अधिकतर भाग पर पहले इन क्षेत्रों को विरासत में मिली थी इस सत्य का पता हमें उन कई परमपराओं से लगता है जो इन क्षेत्रों में उभरी थी इन परमपराओं में कुछ एक दूसरे से भिन और कुछ एक समान थी जैसे हमें प्रशासन, अर्थवेवस्था के प्रबंधन, उच्छ संस्कृती तता भारत के संधर्व में मिलती है संसाथ सो से लेकर सत्रा सो पचास के बीच के हजार वर्शों में इन विभिन क्षेत्रों की प्रकृती एक दूसरे से कटकर अलग-अलग नहीं पनपी थी हाला कि उनके चरित्र की अपनी विशिष्टताएं बनी रहे थी मगर समन्वे की सर्फ शित्रियच ताक्तों का प्रभाव भी उन पर पड़ा था अब बात करते हैं कुछ पुराने और नए धर्मों की इतिहास के जिन हजार वर्शों की परताल हम कर रहे हैं इनके दौरान धार्मिक परंपराओं में कई बड़े परिवर्तनाएं डैविक तत्व में लोगों की आस्था कभी-कभी बिलकुल ही व्यक्तिगत स्तर पर होती थी मगर आम तोर पर इस आस्था का स्वरूप सामूहिक होता था किसी डैविक तत्व में सामूहिक आस्था यानि धर्म, प्राय, स्थानिय समुदाओं के सामाजिक और आर्थिक संगठन से संबंदित होती थी जैसे जैसे इन समुदायों का सामाजिक संसार बदलता गया वैसे ही इनकी आस्थाओं में भी परिवर्तन आता गया आज हम जिसे हिंदू धरम कहते हैं उसमें भी इसी युक्के महत्वकुन बदलाव आये थे रूप में ब्रामन का बढ़ता महत्व तथा बढ़ती सत्ता संस्कृत गरंथों के ज्यान के कारण समाज में ब्रामनों का आदर बहुत बढ़ा ब्रामन इन गरंथों के सरक्षिक थे इन सरक्षकों का समाज में दबदबा और भी बढ़ गया था इस युग में एक महत्वपून परिवर्तन भक्ती की अवधार्ना के रूप में आया इसमें इश्वर की कल्पना एक ऐसे प्रेमल इश्ट देवी देवता के रूप में की गई जिस तक पुजारियों के विश्द कर्म कांड के बिना ही भक्त स्वें पहुंच सके यही वह युग था जिसमें इस उप महादूइप में नए नए धर्मों का भी आगमन हुआ कुरान शरीफ का संदेश भारत में पहले पहल सात्मी सदी में व्यपारियों और अप्रवासियों के जरिये आया मुसल्मान कुरान शरीफ को अपना धर्म गरंत माते हैं लेकिन एक इश्वर अल्ला की सक्ता को सुईकार करते हैं जिसका प्रेम, करुणा और उदार्ता अपने में आसा रखने वाले हर व्यक्ति को गले लगाता है चाहे उस व्यक्ति की सामाजिक प्रश्ट भूमी कुछ भी हो कई शासक इसलाम और इसके विद्वान धर्म शास्त्रियों और न्याय शास्त्रियों उलेमा को सरक्षन देते थे उलेमा वो थे जो इनके न्याय शास्त्री थे हिंदु धरम की ही भाती इसलाम के अनुयाई भी अपने धरम की अलग-अलग तरह से व्याख्या करते थे मुसल्मानों में कुछ शिया थे जो पैगंबर साहब के दामाद अली को मुसल्मानों का विधी सम्मत नेता मानते थे और कुछ सुन्नी थे जो खलीफाओं के प्रभुत्व को स्विकार करते थे इसलाम के आरंबिक दौर में इस धरम का नित्रित्व करने वाले खलीफा कहलाते थे आगे भी इनकी परंपरा चलती रहे ऐसे ही धरम सिध्धानतों तथा रहस्यवादी विचारों को लेकर विभिनताएं देखने को मिलती है समय और इतिहास के कालखंडों पर विचार इतिहासकार समय को केवल घड़ी या कैलेंडर की तरह नहीं देखते थे उनका नजरिया यह है कि समय समाजिक और आर्थिक संगठन में आने वाले परिवर्तनों को जलकाता है यह दिखलाता है कि विचारों और विश्वासों में कितना स्थाई तो रहा है और कितना परिवर्तन आया है यदि अतीत को समान विशेष्टा रखने वाले कुछ बड़े-बड़े हिस्सों युगों या कालों में बाट दिया जाए तो समय का अध्यन कुछ आसान हो जाएगा 19-वी सदी के मध्य में अंग्रेज इतिहासकारों ने भारत के इतिहासकों तीन युगों में बाटा था और अर्थ व्यवस्ता, समाज और संस्कृती में और कोई भी महतोपून बदलाव नहीं आता इस काल विभाजन को आज बहुत कम इतिहासकार ही सुईकार करते हैं अधिकतर इतिहासकार आर्थिक तथा सामाजिक कारकों के अधार पर ही अतीत के विभिन कालखंटों की विशेशताइं तै करते हैं पिछले साल आपने जो इतिहास पड़े थे, उनमें प्राचीन समाजों के कई प्रकारों का समावेश था जैसे शिकारी संग्रहक, प्रारंबिक दौर के कृशीकर्मी, शहरों और गाओं के निवासी और प्रारंबिक दौर के राज्य और समराज्य इस साल आप जो इतिहास पड़ेंगे उसे प्राय मध्यकालीन इतिहास कहा जाता है इसमें आपको कृशक, समाजों के विस्तार, क्षेत्रिय और सामराज्य राजियों में उदे, कभी-कभी तो ग्रामवासियों और वनवासियों की कीमत पर प्रधान धर्मों के रूप में हिंदु धर्म, इसलाम धर्म के विकास और यॉरप से व्यपारी कमपनियों के आगमन क बारे में और विस्तार से जानकारी मिलेगी। भारत के इतिहास के ये हजार साल अनेक बदलाओं के साक्षी रहे हैं। आखिर सोलवी और अठारवी शताबदियां आठवी या ग्यारवी शताबदियों से काफी बिनती। इसलिए इस सारे काल को एक इतिहासिक इकाई के रूप में देखना समस्याओं से खाली नहीं है। फिर मध्य काल की तुलना प्राय आधुनिक काल से की जाती है। आधुनिक्ता के साथ बहुतिक उन्नती और बौधिक प्रगती का भाव जुड़ा हुआ है। इससे आशिय यह निकलता है कि मध्य काल प्रूडिवादी था और इस दौरान कोई परिवर्ता नहीं हुआ। लेकिन हम जानते हैं कि ऐसा नहीं था। हमारे वर्तमान के सवालों के जवाब हमारे अतीत में छुपे होते हैं। आशा करती हूँ आज के इस अध्याय में आपको अतीत के कुछ सवालों के जवाब मिल गए होगे। अब जब सवाल और जवाब की बात हो ही रही है तो चलिए जानते हैं आज के अध्याय में आपने क्या सीखा। तो बताईए। प्राचीन काल में हम विदेशी किसे कहते थे। कोई भी अंजान व्यक्ति जो संस्कृति और समाज का अंग ना होता था उसे विदेशी कहा जाता था। अच्छा बताईए अंग्रेजी इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को कौन से तीन युगों में वाटा था। बिलकुल सही हिंदू, मुसलिम और ब्रिटिश अब मैं कुछ वाक्य पढ़ूंगी आपने मुझे बताना है क्या ये सही है या गलत। संसाथ सुक के बाद के काल के संबंध में अभिलेक नहीं मिलते हैं। बिलकुल सही। इस काल के दोरान मराठों ने अपने राजनितिक महतों की स्थापना की। ये भी बिलकुल ठीक है। क्रिशी केंदृत बस्तियों के विस्तार के साथ कभी-कभी वन निवासी अपनी जमीन से उखाड बहा दिये जाते थे। बिलकुल सही। अब आखरी। सुल्तान ग्यासुदिन बलवन, असम, मनिपुर तथा कश्मीर का शासक्ता। गलत जमा। अब हम कुछ रिक्त स्थानों की पूर्ती करेंगे। तो बताईए, अब इलेखागारों में क्या रखे जाते थे। अबिलेखागारों में पांडुलिपियां और दस्तावेज रखे जाते थे। खालिस्थान, चौदमी सदी का एक इतिहासकार था। इस उपमहाद्वीव की मुख्य फसलें कौन सी थी। आलू, मक्का और मिर्च इस उपमहाद्वीव की मुख्य फसलें थी। इसी के साथ हमारा आज का अध्याय समाप्त होता है। हम जल्द ही वापिस आएंगे एक नए अध्याय के साथ। तब तक के लिए सुष्थे रहे, सुरक्षित रहे तता पढ़ते रहे। नमस्का